Pair of linear equations in two variables, ये वाला अपना नया अध्याय है, इसके बारे में आज की क्लास में अपन करेंगे बात। नमस्ते बेटा, आज सभी लोग पढ़ाई पे फोकस रहे थोड़ा सा, ये अपने अपन ने थोड़ा सा चेंज किया मामला, अपन थोड़ा अलग मोड में आए हैं आज। अब ब्लैक बैकग्राउंड रखेंगे पीपीटी का, आई होप आप लोगों को पसंद आए। ये क्या है मामला, क्या बोल रहा है? Pair of linear equations in two variables. यार नाइन्थ क्लास में एक चैप्टर पढ़ा होगा आप लोगों ने, linear equation in two variable, linear equation in two variables, याद है क्या किसी को? और ग्राफ बनाना भी सीखा होगा इसका मेरे हिसाब से, तो जल्दी से बता दो इसमें क्या था मामला, क्या है मतलब, क्या है ये, एक एक वर्ड का मतलब सीखते हैं अपन। भाई लीनियर का मतलब क्या है, जल्दी जल्दी बताओ बच्चों, लीनियर का क्या मतलब है? लीनियर का मतलब बताओ बेटा, कमेंट दिखाना है, लीनियर का मतलब बता दो। हाँ, x की पावर वन, रोहित राज ने बोला भाई x की power highest degree is one. देखो बेटा लीनियर का मतलब क्या है, वेरिएबल की पावर क्या होनी चाहिए, power of variable should be variable one, ठीक है। अब दूसरी बात क्या है, इक्वेशन। इक्वेशन पिछले ही अध्याय में हमने सीखा था। इक्वेशन क्या है, इक्वेशन बताएगा कोई? इक्वेशन ये वाला साइन होगा, उसको अपन इक्वेशन बोलते हैं। इक्वेट करना है, दो चीजों को इक्वेट करना है, उसको अपन क्या बोलते हैं बेटा, उसको अपन बोलते हैं इक्वेशन। टू वेरिएबल्स, वेरिएबल क्या है यार, वेरिएबल के बारे में कोई बताएगा कि भाई साहब दिखाना क्या, कोई बच्चों के कमेंट वमेंट दिखाओ, थोड़ा रुक जाओ, ये काम बाद में करना। हाँ जल्दी से बताएं ये भाई, ये वेरिएबल क्या है। एक साथ जबरदस्त एग्जाम्पल हमने पहले भी दिया था, एक बार फिर से देने जा रहे हैं। देखो दो तरह के लोग होते हैं अपनी जिंदगी में, दो तरह के दोस्त होते हैं। एक होते हैं कि भाई जो बचपन से लेकर जवानी से लेकर बुढ़ापे तक साथ रहते हैं, समझ रहे हो क्या रहते हैं, दो तरह के फ्रेंड्स होते हैं। कौन से? पहले जो बचपन से जवानी से बुढ़ापे तक साथ रहते हैं कि हाँ भैया कुछ भी हो जाए हम साथ रहने वाले, उनको अपन बोलते हैं क्या, कांस्टेंट, कि भैया ये चेंज नहीं होंगे चाहे मेरी कोई भी स्थिति हो। और दूसरे होते हैं एक मतलबी दोस्त। मतलबी दोस्त कैसे होते हैं बेटा, मतलबी दोस्त कैसे होते हैं? जैसे मान लो कोई काम पड़ा तो आपसे दोस्ती कर ली, काम खत्म, दोस्ती खत्म, ये होते हैं वेरिएबल्स। तो वेरिएबल का क्या मतलब है, जो ऐसी क्वांटिटी विच चेंजेज, क्या है जो चेंज होते रहती है उसको अपन क्या बोल रहे हैं? वेरिएबल। क्लियर है? ये वेरी करती रहती है इसलिए इसको वेरिएबल बोल रहे हैं। कांस्टेंट क्या है बेटा? ये कांस्टेंट। वेरिएबल्स को अपन जनरली एक्स वाई जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे बेटा? एक्स वाई जेड से, इनसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और कांस्टेंट को अपन बेटा जनरली ए बी सी से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे करते हैं बेटा? ए बी सी से। ठीक है, तो ये क्या कह रहा है मेरे से? Linear equation in two variables. तो भाई साहब दो वेरिएबल चाहिए, एक्स और वाई ले ले, किसी को कोई समस्या नहीं हो तो दो वेरिएबल ले लेते हैं, एक्स और वाई। और क्या बोल रहा है? लीनियर बोल रहा है, मतलब सर मैंने कल टेस्ट का क्वेश्चन पूछा था, आपने बोला था कि कल बताएंगे, क्वेश्चन नंबर 22। ओह वो तो मैं भूल ही गया, चलो आज याद रखूंगा मैं। हाँ तो भाई साहब दो तो वेरिएबल होने चाहिए और वेरिएबल की हाईएस्ट पावर वन होनी चाहिए और कुछ एक कांस्टेंट भी ले लेते हैं। तो इस तरह की जो इक्वेशन होगी a x plus b y plus c equal to zero, कौन कौन इस, इस वाली इक्वेशन से जान पहचान में, कौन कौन इस वाली इक्वेशन को जानता है? जल्दी जल्दी बता दो कि यार ये जो इक्वेशन है इसको अपन क्या बोल रहे हैं? Linear equation in two variables. Prashant Kumar ने बोल दिया भैया मैं तो इससे अवगत हूं। एक सर एक बार रिपीट स्टार्ट से कीजिए, करते हैं बेटा, रुको जरा। ठीक है बेटा, क्या चीज है लीनियर? मतलब वेरिएबल की मैक्सिमम पावर वन होनी चाहिए। इक्वेशन मतलब ये इक्वल टू का साइन होना चाहिए, और टू मतलब दो वेरिएबल है, दो वेरिएबल है एक्स वाई। ठीक है, दो तरह के दोस्त होते हैं जो बचपन से जवानी से बुढ़ापे तक साथ रहते हैं, उनको कांस्टेंट बोलते हैं, और जो चेंज होते रहते हैं मतलब भी दोस्त, उनको अपन वेरिएबल्स बोलते हैं। ठीक है बेटा, तो वेरिएबल क्या है यहाँ पे एक्स वाई जेड कुछ इस तरह से अपन रिप्रेजेंट करते हैं वेरिएबल्स। कांस्टेंट को एबीसी से, और भी कुछ हो सकता है, एल एम एन भी हो सकते हैं। ठीक है, तो भाई साहब दो वेरिएबल लेने एक्स और वाई, तो इस तरह की जो इक्वेशन होगी इसको अपन क्या बोल देंगे? Linear equation in two variable. ये अपने पास स्टैंडर्ड फॉर्म है इसकी, a x plus b y plus c बराबर जीरो, जहां पे A B C are constant बेटा, ए बी सी क्या है? कांस्टेंट है, and x comma y are variables. बस एक बात का ध्यान रखना है, कांस्टेंट कितने भी रख लेना, अगर बोल रहा है linear equation in two variable मतलब वेरिएबल दो से ज्यादा नहीं होने चाहिए बेटा, समझ गए? दो वेरिएबल मतलब दो ही वेरिएबल होने चाहिए। ठीक है, क्लियर है सबको? क्लियर है ये वाला मामला? इसका ग्राफ बनाना भी सीखा होगा आप लोगों ने, कैसे करते थे बेटा, किसी को याद है क्या? फॉर एग्जाम्पल एक आसान सा ग्राफ पूछता हूं मैं तुम लोगों से, x plus y is equal to one, जल्दी से बता दो बेटा कैसे बनाते थे इसका ग्राफ, क्या करते थे जिससे इसका ग्राफ बन जाता था? ग्राफ के लिए कौन सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते थे आप लोग, जल्दी बताएं बेटा। पैराबोला तो क्वाड्रेटिक में बनता है, इसमें नहीं बनता, इसमें लाइन बनती है, लाइन स्ट्रेट लाइन बनती है। कैसे बनाते हैं देखो, ऐसे करते थे, एक्स और वाई की वैल्यू निकालते थे। कैसे कैसे निकालते थे? टेबल बनाते थे सबसे पहले। अगर x इक्वल टू जीरो होगा तो x जीरो तो y इक्वल टू वन हो जाएगा, तो एक बिंदु आ जाता था, एक पॉइंट आता था जीरो कॉमा वन, ठीक है बेटा। फिर क्या करते थे, y इक्वल टू जीरो रखते थे, y इक्वल टू जीरो हो गया तो x इक्वल टू वन आ जाएगा, ये वन और ये जीरो, ठीक है। एक पॉइंट और निकाल लो, अगर ऊपर लेना भाई साहब क्या बोल रहे हैं वो, ऊपर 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 सबसे ऊपर। हसन खान का डाउट है कि but sir how to know that question related to one are quadratic और लीनियर इन टू वेरिएबल। बेटा देखो सिंपल सी बात क्या है, लीनियर का मतलब क्या है कि वेरिएबल की मैक्सिमम पावर वन होनी चाहिए, ठीक है। क्या होनी चाहिए? वेरिएबल की मैक्सिमम पावर वन होनी चाहिए। क्वाड्रेटिक का मतलब क्या है बेटा, वेरिएबल की मैक्सिमम पावर टू होनी चाहिए। अगर वेरिएबल की पावर टू आ गई तो वो क्वाड्रेटिक, और वेरिएबल की पावर बेटा एक ही रही तो वो एक बार x की जगह जीरो, एक बार y की जगह जीरो, और x एंड y की वैल्यू निकाल लेते हैं, फिर ग्राफ में पुट कर देते हैं। हाँ बहुत ही बढ़िया। देखो अब ये अपने पास दो बिंदु आ गए, जीरो कॉमा वन, एक आ गया जीरो कॉमा वन, एक आ गया वन कॉमा जीरो। क्या करते थे बेटा, ग्राफ पेपर पे जाते थे, अपने पास पेपर नहीं, अपने पास ग्राफ बोर्ड है, ठीक है। ये ग्राफ पेपर में चलेगी, यहाँ पे ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस, एक्स, ये अपने पास एक्स डैश है, negative x axis, minus one, minus two, minus three. ये अपने पास पॉजिटिव वाई एक्सिस है, वन टू थ्री। ये अपने पास negative y axis, minus one, minus two, minus three, ठीक है बेटा। सबसे पहला पॉइंट क्या है, जीरो कॉमा वन, मतलब एक्स जीरो वाई वन, तो ये वाला तो ये आ जाएगा, एक पॉइंट ये आ गया, ठीक है बेटा, एक पॉइंट ये आ गया। दूसरा पॉइंट क्या हो जाएगा, वन कॉमा जीरो, एक्स वन है और वाई जीरो, ये वाला हो जाएगा वन कॉमा जीरो। तो अपन क्या करेंगे, इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर देंगे। इस तरह से जो ज्वाइन करने पर जो लाइन बनेगी ये अपने पास x plus y equal to one का ग्राफ हो जाएगा। समझे कि नहीं भाई साहब? ये आप बाद में कर लो, थोड़ी देर दिखाओ। हाँ I have graph hand sir, थोड़ा नीचे लेना भाई साहब कुछ।
हसन प्लीज यार, तुम एक ही क्वेश्चन को क्यों रिपीट कर रहे हो? हाँ ऐसा बेटा देखो, थोड़ा सा क्या करें, थोड़ा सा मतलब अपनी हैबिट ऐसी डेवलप करें कि एक बार सवाल पूछ लो, दो बार पूछ लो, तीन बार पूछ लो, एक क्वेश्चन को पचास बार पूछने से थोड़ी है कि उसके पचास बार जवाब दे दूंगा मैं। हाँ वापस बता रहे, जिसको नहीं समझ में आया वापस से बता रहे हैं, वापस से बताने का इलाज है अपने पास। देखो क्या था, ये था, एक बार मैंने x को जीरो रखा, x जीरो रख दिया तो बेटा ये क्या हो जाएगा, जीरो प्लस वाई बराबर एक, तो y बराबर एक आ गया, x जीरो वाई एक, तो एक बिंदु तो आ गया अपने पास जीरो कॉमा वन, एक पॉइंट आ गया जीरो कॉमा वन, मतलब x एक्सिस पे तो जीरो चलना है, मतलब यही रहना, ये अपने पास ओरिजिन है, और y एक्सिस पे वन चलना, ऊपर की तरफ वन चल रही है, ये वन, ठीक है, ये जीरो कॉमा वन हो गया पहला बिंदु। दूसरा पॉइंट क्या है, y equal to zero and x equal to one, x का वैल्यू वन है, मतलब x एक्सिस पे वन चलना है और y एक्सिस पे जीरो चलना है, तो मतलब y एक्सिस पे तो चलना ही नहीं, x एक्सिस पे वन चल रही है, ये ये वन कॉमा, ठीक है बेटा। और इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करके जो अपने पास लाइन बनेगी वही अपने पास इसके ग्राफ आ जाएगा, ठीक है। अच्छा कोई नहीं, जिसको समझ में नहीं आया अभी थोड़ा सब्र रखें, इसके बारे में काफी सवाल करवाएंगे आज, बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है किस तरह से ग्राफ बनता है ये सब अपन। हाँ तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, पूरा मिक्स हो गया तो अभी फिर से ग्राफ वाला बताते हैं, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो जितना लिखा है। क्या बोला, किस लाइन में x के हैं, किस लाइन में y के हैं, horizontal x and perpendicular y, okay mister Sarfaraz, okay. इसके स्क्रीनशॉट ले लिया, इसको मिटा रहा हूं मैं एक बार फिर से, फिर से अपन बात करेंगे इस ग्राफ की। हाँ देखो बेटा, x plus y equal to one है, देखो कैसे टेबल बनाते हैं, x y, x के वैल्यूज रख देते हैं, x इक्वल टू जीरो रखेंगे तो x इक्वल टू जीरो, तो क्या हो जाएगा बेटा, zero plus y equal to one, तो y इक्वल टू वन आ जाएगा, x इक्वल टू जीरो तो y इक्वल टू वन आ गया। x का वैल्यू वन रखेंगे तो x वन रखा था, अभी बता रहे बेटा, रुक जाओ एक मिनट, एक मिनट रुक जाओ। हाँ x इक्वल टू वन रखेंगे तो one plus y equal to one, तो वन से one cancel, y equal to क्या आ जाएगा बेटा, y इक्वल टू आ जाएगा जीरो, तो ये वन कॉमा जीरो आ गया। एक बार x इक्वल टू टू भी रख के देख लेते हैं, x इक्वल टू टू रखेंगे तो बेटा क्या हो जाएगा, two plus y equal to one, अब ये वन दूसरी साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, y equal to one minus two, तो माइनस का वन आ जाएगा, तो ये आ जाएगा टू कॉमा माइनस वन। चलो तीन पॉइंट बहुत है, वैसे तो दो पॉइंट में ही काम चल जाता है, पर तीन पॉइंट बहुत है। हाँ अब देखें, अब ग्राफ कैसे बनाते हैं, ये अपने पास वर्टिकल एक्सिस होती है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस होती है। इतना तो पता होगा, हॉरिजॉन्टल को अपन एक्स एक्सिस बोलते हैं, ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस। वर्टिकल को अपन वाई एक्सिस बोलते हैं, ये पॉजिटिव वाई, ये नेगेटिव। यहाँ पे अपन वन टू थ्री फोर फाइव, ये पॉजिटिव पॉइंट है एक्स एक्सिस पे, ठीक है। उसके बाद ये नेगेटिव पॉइंट है एक्स एक्सिस पे, ठीक है बेटा। फिर अपने पास ये अपने पास वाई एक्सिस पे पॉजिटिव वन टू थ्री, ठीक है, ये वाई एक्सिस पे negative minus one minus two minus three minus four minus five, कुछ ऐसा है माहौल। हाँ फिर से रिपीट कर रहे हैं, आप ध्यान से सुने, ठीक है। अब यार पहला पॉइंट क्या है अपने पास, एक्स जीरो है वाई वन है, मतलब एक्स एक्सिस पे तो जीरो चलना है। ये वाला अपने पास ओरिजिन होता है ओ, इसको ओ से रिप्रेजेंट करते हैं जीरो कॉमा जीरो, ठीक है। तो भाई एक्स एक्सिस पे तो जीरो चलना है, मतलब एक्स एक्सिस पे ना तो इधर चलना है ना इधर चलना है, एक्स एक्सिस पे तो यहीं रहना। और वाई पे कितना चलना है बेटा, वाई पे चलना है वन। पॉइंट को अपन दूसरे कलर से, हम्म तो भाई वाई पे वन चलना तो ये वाला बिंदु हो जाएगा क्या, ये वाला पॉइंट आ गया, ये वाला पॉइंट आ गया, ठीक है। ऐसे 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 करते थे ऐसे कि भाई ये वाला एक पॉइंट आ गया अपने पास, ठीक है। दूसरा क्या है, एक्स एक्सिस पे वन चलना है, वाई पे जीरो, एक्स पे वन चल लिए, ये एक्स पे वन चल लिए, वाई पे जीरो चलना मतलब वाई पे यहीं रहना, ये ये आ गया। तीसरा पॉइंट क्या है बेटा, एक्स पे टू चलना है, एक्स पे टू चल रही है, ये यहां आ गया। उसके बाद वाई पे कितना चलना है बेटा, माइनस वन, माइनस वन कहाँ है यहाँ पे, तो ये वाला पॉइंट हो जाएगा, ये वाला पॉइंट हो जाएगा। अब इन तीनों पॉइंट को ज्वाइन करके जो अपने पास लाइन बनेगी, इन तीनों पॉइंट को ज्वाइन करने के बाद जो अपने पास लाइन बनेगी वही स्ट्रेट लाइन हो जाएगी। ये अपने पास किसका ग्राफ आ गया बेटा, x plus y equal to one का ग्राफ जो ग्रीन से बनाया है वो है अपने पास। अब सभी को समझ में आ गया बेटा ये वाली बात, वैसे नाइन्थ क्लास की बात है लेकिन फिर भी अपन ने बता दिया है कि हाँ चलो, क्योंकि इसमें इसकी बहुत जरूरत पड़ने वाली, इसलिए बताया है। आगे बेटा सबको आ गया क्या, एक बार पोल करवा देते हैं, जल्दी से बता दो और इसका स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि अभी तो अपन ने एक बात करनी और बाकी है। जल्दी से पोल का जवाब दे दो यस या नो में, और स्क्रीनशॉट भी ले लो। 87.01 और ये 12.99% जो लोग हैं इनसे मैं पूछ रहा हूँ भाई एक बार कमेंट करके बता दो क्या समझ नहीं आया आपको, कौन सी चीज़ समझ नहीं आई।
हाँ दिखाना एक बार कमेंट। हाँ बेटा जिसको समझ नहीं आया वो बताए जल्दी से, मैंने तो कॉपी में नोट कर लिया सर। बहुत अच्छी बात है बेटा, नीचे लेना। ये सॉरी दोस्त क्या चल रहा है भाई, समझ आ गया, बहुत अच्छी बात है बेटा। ये बिल्ली कौन है? Yes sir, yes sir, yes sir, thanks sir. Doubt वाले लोग कृपया बताएं जल्दी से कि आपको क्या समझ नहीं आया। जो ना वाले, जो जिन्होंने ना में आंसर दिया है वो एक बार बता दे प्लीज। हितेश गर्ग ने बताया graph sir, all clear like diamond by you, बहुत ही बढ़िया। ये तो बेटा अपन ने एग्जाम्पल लिया, एक्स प्लस वाई बराबर एक, अपन ने एक एग्जाम्पल लिया भाई। ए बी सी अपन क्या क्या थी, ये थी linear equation, A x plus B y plus c equal to zero. तो उसमें अपन कुछ भी ए बी सी का कोई भी कांस्टेंट वैल्यू रख सकते हैं। तो ए बी सी को अपन ने ए को रख लिया वन, बी को रख लिया वन और सी को रख लिया माइनस वन। हाँ चलो सबने ले लिया ना स्क्रीनशॉट, चलो बहुत ही बढ़िया। अभी थोड़ा सा करते हैं इसको समाप्त। अब देखो, अब ये हमसे किसकी बात कर रहा है, ये बात कर रहा है किसकी, पेयर की बात कर रहा है बेटा। ये क्या कर रहा है, पेयर से आप क्या समझते हैं यार, कोई बताए कि पेयर का मतलब क्या है। सॉल्यूशन के बारे में बात बाद में बात करेंगे। हाँ बेटा जल्दी बताओ। समीर ने बता दिया जोड़ा, थोड़ा नीचे चलना। ये क्या इतनी सारी स्माइलीज किसने भेजी है, ये कौन है बिराज भाई साहब, ये इतने मेडल किसको दे रहे हो तुम? हम्म ऊपर लो जोड़ा, बहुत ही बढ़िया यार। देखो एक होते हैं लोग, सिंगल लोग होते हैं, लाइक जैसे ये था अभी अपने पास A x plus B y plus c equal to zero, ये भाई साहब एकदम सिंगल थे। अभी क्या, जैसे मान लो इसकी शादी हो जाती है, शादी होने के बाद जोड़ा बन जाता है, समझे? ओ मनोरंजन मोदी ने बता दिया है दो इक्वेशन को मिलाना। जैसे दो इंसान मिलते हैं शादी होने के बाद, वैसे ही ये दो इक्वेशन मिलकर एक पेयर बनाते हैं, ठीक है। तो ऐसे pair, pair of linear equation क्या हो जाएगा बेटा, pair of linear equation in two variable क्या हो जाएगा, एक अपने पास equation a one x plus b one y plus c one equal to zero, और दूसरी a two x plus b two y plus c two equal to zero. ये दो मिलकर अपने पास क्या बताती है, दो मिलकर बनाती है क्या, पेयर बना दिया, पेयर बना दिया भाई। ये अभी अकेला था और ये भी अकेला था, इन दोनों ने मिलकर क्या बना दिया, एक पेयर बना दिया। तो Pair Of Linear Equation का क्या मतलब है, इस पूरे चैप्टर में हम पेयर की बात करेंगे, मतलब दो इक्वेशंस की बात करेंगे। क्या करेंगे बेटा, दो इक्वेशंस की बात करेंगे, दोनों लीनियर होनी चाहिए। ये रोहित राज का बड़ा खतरनाक डाउट आता है, सर पेयर और कपल में क्या डिफरेंस होता है, इसके बारे में मैं रिसर्च करके बताता हूँ बेटा, अभी तो मेरे को भी नहीं पता ये क्या होता है। पेयर के बारे में पता है भाई, जैसे अपने पास जूतों के पेयर होते हैं कि नहीं भाई, एक जूता पहन के थोड़ी ना आप कहीं घूम सकते हो, इसलिए पेयर होना चाहिए, दो जूते होने चाहिए। कभी ऐसा सु, सु, सुना कपल ऑफ शूज, अपन पेयर ऑफ शूज बोलते हैं, कपल हो सकता है इंसानों के लिए यूज करते हो। इक्वेशंस की शादी कर दी भाई हसन खान ने, शादी नहीं करनी इक्वेशंस की, ठीक है। जैसे जूते का पेयर होता है, चप्पल का पेयर होता है, इसी तरह से इक्वेशंस का जो पेयर है, दो इक्वेशन मिलकर एक दूसरे को, ये दोनों मिलकर अपने एक पेयर बना रही है। तो इसके बारे में चर्चा रहेगी पूरे चैप्टर में, ठीक है बेटा। चलो अभी थोड़ी सी आगे चर्चा कर लें। हाँ, ये ये एक सवाल दे रखा है, सवाल पढ़ लें सभी लोग। मिस्ट्री मैन ने बोला है कि सर पेयर और कपल में क्या डिफरेंस है, प्लीज बताएं सर। पेयर थिंग होते हैं, कपल इंसान होते हैं। चलो मान लेते हैं, उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना, मैथ्स का वो पार्ट नहीं है मतलब। चलो काफ़ी अच्छे इंग्लिश मैन बैठे, मेरे को थोड़ी इंग्लिश की नॉलेज कम है, बच्चे बता रहे हैं तो चलो मेरा अभी जनरल नॉलेज इंप्रूव हो रहा है। थोड़ा नीचे लेना भाई साहब, पढ़ने तो दो क्या क्या बता रहे हैं। पेयर थिंग्स होते हैं, कपल इंसान होते हैं। Pair for non living and couple for living. Okay, Satyavrat Bhargava ने बोला ये a set of two things used together, भाई इतना बड़ा क्या वर्ड लिख दिया समझ में नहीं आ रहा, एज ए यूनिट। कुमारी रिया ने भी लिखा है एक बड़ा सा वर्ड जो कि मेरे को समझ में नहीं आया। चलो खैर कोई नहीं। अब देखो सवाल आ गया है, एक सवाल के बारे में चर्चा कर, करते हैं। You are a good question Vivek Kumar. जब आप क्लास देखते हो तो उसमें टीचर का नाम भी आता है मेरे हिसाब से, उसमें आप चेक कर सकते हैं। हाँ, so that x equal to two and y equal to one is a solution of system of simultaneous linear equations. So that x equal to 2 and y equal to 1 is a solution of the system of linear equation. System बोलो या pair of linear equations बोलो, ठीक है बेटा। अच्छा देखिए तो यार जो x equal to 2 and y equal to 1 है, ये इन दोनों को क्या करना चाहिए, इन दोनों को सेटिस्फाई करना चाहिए।
क्या करना चाहिए, इन दोनों को सेटिस्फाई करना चाहिए। साइमल्टेनियस, अच्छा सवाल, फिर से एक अंग्रेजी का वर्ड आ गया है, इसके बारे में भी सोचना पड़ेगा। Sir we can understand your problem. अब पढ़ाई पे ध्यान दे लो, पिट पुट आ जाओगे मेरे से। गूगल कर लेना यार साइमल्टेनियस का मतलब। अभी इतना समझो कि ऐसा इसको छोड़ दो, सॉल्यूशन ऑफ, ऐसे लिख लो, solution of pair of linear equation, ऐसा लिख लो, ठीक है। अब क्लियर है? हाँ। अब देखिए तो यार ये दो इक्वेशन दी हुई है भाई, ऐसा देखे अभी देखते हैं कि भाई ये जो ये विराज तो बहुत पिटाएगा मेरे से, ये पता नहीं क्या क्या भेजते रहते हैं भाई साहब, क्लास रुकेगी इतने कमेंट करोगे तुम लोग। अच्छा देखें तो भाई साहब जो x equal to two and y equal to one है वो क्या करना चाहिए, इन दोनों इक्वेशंस को सेटिस्फाई करना चाहिए, तभी सॉल्यूशन हो सकता है भाई। इस इसमें भी आना चाहिए और इसमें भी सही आना चाहिए, तभी उन दोनों का सॉल्यूशन हो, हो सकता है। तो पहले वाले में देखें, पहले वाले में x equal to two and y equal to one रखेंगे तो पहले वाले में क्या आ जाएगा, यह आ जाएगा three into two minus two into one, क्या आ जाएगा बेटा ये सिक्स माइनस टू फोर आ गया क्या, यही दे रखा है उसने, three x minus two y is equal to four. देखो यहां से क्या लिखेंगे अपन, यहां से लिखेंगे hence x equal to two and y equal to one, ऐसा लिख दे two comma one lies on the straight line, या ऐसा लिख लो lies on the graph of, lies on the graph of three x minus two y is equal to four. इसके ग्राफ पे ये वाला पॉइंट लाई करेगा, ठीक है। दूसरे वाला देखें, दूसरे वाला क्या कर रहा है, x equal to two and y equal to one, इसमें रखेंगे तो x equal to two y equal to one, किसमें रख रहे हैं अब two x plus y equal to five, अभी कर रहे हैं रिपीट को। तो x इक्वल टू टू रखेंगे तो आ जाएगा two into two plus one, क्या हो गया four plus one is equal to five. यहाँ पे भी L H S equal to R H S आ गया। तो यहाँ पे भी बोल देंगे अपन कि भैया जो बिंदु टू कॉमा वन पॉइंट है lies on the graph, lies on the graph of two x plus y equal to five, ठीक है। इस तरह से हो जाएगी सिचुएशन। अब जिनको समझ में नहीं आया वो जल्दी से बता दे क्या समझ नहीं आया आपको।
दिवाली के बारे में बताते हैं बेटा, अभी कंफर्म हो जाए कब की छुट्टी है कब की नहीं है। और वैसे भी आप इतनी इमोजीज भेजते रहते हो, आपको मैं, हाँ भैया अपनी क्लास के एक रूल बना लेते हैं, जो भी भाई ज़्यादा मतलब फालतू चीज़ें भेजेगा उसको अपन कुछ नहीं बताने वाले, ठीक है। जैसे मतलब कोई भी ऐसे करेंगे, ऐसे काम करोगे, उनको मैं डाउट नहीं बताने वाला। सुहानी का डाउट आ गया बेटा, रुको अभी थोड़ा सा, आप ही अभी अपन थोड़ा आगे चलें, फिर अपने आप ही आप कर पाओगे ये वाला सवाल, ठीक है। आगे चलेंगे तो कर लेंगे। यार सभी लोग देखे क्या कह रहा है ये, हाँ यही करना पड़ेगा। अमन किशोर ने एक दिया है अपने को कि सर आप कमेंट देखो ही मत, ऐसा चाहते हो तुम लोग, यही करना पड़ेगा भाई साहब। कमेंट हटा दो अब, अब किसी कमेंट नहीं देखे जाएंगे, हटा दो, मिनिमाइज कर दो। हाँ तो यार देखें ये क्या कहना चाह रहा है भाई, x equal to two and y equal to one is a solution of the system of linear equation, जैसे कि pair of linear equation this and this. अपन क्या करते हैं, दोनों का ग्राफ बनाने की कोशिश करते हैं। पहले वाले का three x minus two y is equal to four, table बना ले, टेबल बना लेते हैं। X इक्वल टू क्या रखे बेटा, x इक्वल टू वन रखेंगे तो क्या जाएगा, x इक्वल टू वन रखेंगे तो क्या जाएगा, three minus two y is equal to four. X equal to two रख लेते हैं जिससे अपने पास सही से आ जाए। X इक्वल टू टू रखेंगे तो हो जाएगा six minus two y is equal to four, two y उधर फोर इधर, six minus four is equal to two y, तो बेटा two equal to two y आ गया क्या, तो y इक्वल टू आ गया वन, तो एक पॉइंट तो आ गया टू कॉमा वन। और क्या रख लें, x इक्वल टू फोर रख लेंगे, x इक्वल टू फोर, तो y इक्वल टू कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा three into four minus two y is equal to four. ये क्या हो जाएगा, twelve minus two y is equal to four, four इधर टू वाई इधर, तो twelve minus four is equal to two y, eight equal to two y, तो y इक्वल टू फोर आ गया क्या, y इक्वल टू फोर और x इक्वल टू फोर, तो एक पॉइंट आ गया फोर कॉमा फोर। दो ही पॉइंट चाहिए होते हैं हमें ग्राफ बनाने के लिए, दो ही पॉइंट सफिशियंट होते हैं क्या, तो दो ही पॉइंट चाहिए तो भाई इसका ग्राफ बना लेंगे। चलो दूसरे वाले में भी देख लेते हैं, दूसरी इक्वेशन क्या थी अपने पास, दूसरा है अपने पास क्या है, two x plus y equal to five, ठीक है बेटा देखें फिर से टेबल बना लेते हैं, एक्स कॉमा वाई, देखिए x इक्वल टू वन रखेंगे तो x इक्वल टू वन, तो y इक्वल टू कितना आ जाएगा, two plus y is equal to five, तो y इक्वल टू थ्री आ जाएगा, तो वन कॉमा थ्री आ गया एक पॉइंट। तो x इक्वल टू टू रखेंगे तो ये हो जाएगा two into two plus y equal to five, तो यहाँ से y आ जाएगा y equal to two into two four, उधर जाएगा माइनस हो जाएगा फाइव माइनस फोर, तो हो जाएगा टू कॉमा वन। तो इसमें भी दो पॉइंट आ गए, one comma three and two comma one. अब ग्राफ बनाने के लिए जगह है क्या कहीं? इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसका स्क्रीनशॉट खींच लो एक बार, देखेंगे किस तरह का ग्राफ बनेगा। बीच वाले को मैं थोड़ा सा मिटा देता हूँ, इधर थोड़ी जगह बनाने की कोशिश की जा रही है। हाँ यहाँ बनाते हैं, पेन ले लेते हैं पहले और इंक का कलर कर लेते हैं थोड़ा सा चेंज। हाँ ये ग्राफ बना लेते हैं। ग्राफ ध्यान से समझना सभी लोग। ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस, ये पॉजिटिव वाई एक्सिस, ये negative Y axis. One two three four, one two three four, minus one minus two minus three minus four, minus one minus two minus three minus four. पहले इसके लिए देखते हैं बेटा, एक्स टू है एंड वाई वन है, तो एक्स एक्सिस पे कितना चलना है, टू। दूसरा पेन ले लेते हैं, थोड़ा सा क्रिएटिव बनाते हैं इस बार। कौन सा पेन ले आए, ये ले लेते हैं, ये तो इसके जैसा ही हो जाएगा, थोड़ा सा अलग कलर लेते हैं, वाइट ले लेते हैं। हाँ क्या बेटा, x equal to two, x axis पे टू चले एंड वाई पे वन, तो ये आ गया टू कॉमा वन, एक बिंदु आ गया, एक पॉइंट आ गया अपने पास टू कॉमा वन, ठीक है। दूसरा क्या है, four comma four, four comma four कहाँ पे होगा बेटा, four comma four, x axis पे फोर चलना है और वाई पे फोर, तो ये बेटा अपने पास फोर कॉमा फोर आ जाएगा। इन दोनों को ज्वाइन कर दूं क्या? आप लोग स्केल की मदद से कर लेना, अपन वैसे ही कर देता हूं मैं। ये स्केल से इन दोनों को ऐड कर दिया, कुछ इस तरह से अपने पास पहले वाले में, पहले वाले का ग्राफ इस तरह से बन जाएगा, ठीक है।
ठीक है। अब देखें उसके बाद ये वाला इस पे, इस पे लाइन की जो, जो अपने पास इसकी इक्वेशन है ना वो भी लिख देना साथ के साथ, three x minus two y is equal to four, ये अपने पास three x minus two y is equal to four आ गया। फिर अपन देखते हैं कुछ इंक का कलर चेंज कर लेते हैं दूसरा, ये सही रहेगा कि हाँ ये ले लेते हैं, ये तो दिखेगा ही नहीं, पर थोड़ा सा क्रिएटिव कलर लेते हैं, ये ले लेते हैं, हाँ ठीक है। अब दूसरे वाले में क्या है, one comma three, one comma three कहाँ आएगा बेटा, एक्स एक्सिस पे वन चलना, वाई पे थ्री, मतलब यहाँ पे आ गया कि वन कॉमा थ्री, एक पॉइंट तो ये आ गया। दूसरा पॉइंट क्या होगा बेटा, टू कॉमा वन, ये टू कॉमा वन ये रहा, एक्स पे टू वाई पे वन, यहाँ पे लिख दिया करो, ये टू कॉमा वन है, ये फोर कॉमा फोर है, ये कितना है वन कॉमा थ्री। अब इन दोनों को ज्वाइन कर लें, ये इन दोनों को ज्वाइन कर लिया। अब यार जो इन दोनों का सॉल्यूशन है ये क्या है, जो, जो इस, इस Pair Of Linear Equation का जो सॉल्यूशन था x equal to two and y equal to one, किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जल्दी से बता दो भाई साहब। अब थोड़ा कमेंट दिखाओ, ये लोग काफी लड़ लिए होंगे अब तो, थोड़ा नीचे लेना। हाँ तो यार क्या किसको रिप्रेजेंट कर रहा है जल्दी से बता दो, कोई कमेंट करके बताओ, पीछे वाले कमेंट तो मैं वैसे भी नहीं पढ़ूँगा, रिफ्रेश करो एक बार। देखो हो क्या रहा है, ये एक स्ट्रेट लाइन है और ये एक स्ट्रेट लाइन है, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जो टू कॉमा वन है वो क्या है, यही एक ऐसा पॉइंट है जो इन दोनों लाइंस पे प्रेजेंट है। मतलब किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये जो दोनों लाइन पे क्या है, कॉमन पॉइंट है। टू कॉमा वन क्या है, कॉमन पॉइंट है, दोनों कॉमन पॉइंट। और इसी को अपन Pair Of Linear Equation का, हाँ जहाँ पे अपने पास दोनों लाइन इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है, जहाँ पे दोनों लाइन इंटरसेक्ट कर रही है वो अपने पास क्या है, कॉमन पॉइंट है, और इसी को अपन solution of pair of linear equations बोलते हैं। ठीक है बेटा, सबको क्लियर है? सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर अपन थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। निधि सिंह बहुत आगे पहुँच गई, इन्होंने बोला सर यूनिक सॉल्यूशन है। हाँ बेटा, उसके बारे में थोड़ी सी देर में बातें करेंगे। ये शुभम यादव इतना डीएन लिख के क्यों भेज रहे हैं भैया, क्या चाहिए तुमको?
हो गया, चलो आगे चलते हैं भाई। एक पोल करवा दो, किस किस को समझ में आया, कोई ऐसा तो नहीं है जिसको नहीं समझ में आई हो चीज, कोई नौजवान ऐसा तो नहीं है जिसको चीजें नहीं समझ में आ रही हो। सिंपल सी दो लाइन बनाई, जो इनका इंटरसेक्टिंग पॉइंट होगा वही कॉमन पॉइंट होगा, एक ही कॉमन पॉइंट होगा और वही सॉल्यूशन ऑफ लीनियर इक्वेशन हो जाएगा, solution of pair of linear equations. इन दोनों का 81.69% को आ गया है। हाँ देखो इसका ग्राफ मैं बना के लेके आया हूँ पहले से, ये देखे ग्राफ देखे। अच्छा इसका ग्राफ नहीं है, चलो इसका ग्राफ होगा फिर इस तरह का ग्राफ बन जाएगा। ये दोनों लाइन जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है उसी को अपन उसका सॉल्यूशन बोलते हैं। हाँ अब देखें एक और सवाल है, सभी लोग देखें सवाल की तरफ देखते हैं अपन क्या कह रहा है सवाल। The coach of a cricket team buys 3 bats and 6 balls for R S 3900। ठीक है, अ, तो पहले मान लेते हैं let price of a bat is X rupees. ठीक है बेटा, क्विज आएगा। क्या बोल रहा है, price of a bat is X rupees. एक बैट की प्राइस मैंने मान ली क्या, एक्स। ठीक है, and price of a ball is Y rupees, ऐसा लेट कर लिया हमने। ठीक है, तो यार क्या बोल रहा है, 3 बैट और 6 बॉल्स की प्राइस का जो सम है वो कितना है। ठीक है, तो प्राइस ऑफ 3 बैट्स कितना हो जाएगा, price of 3 bats 3x and price of 6 balls ये 6y हो जाएगा। इन दोनों का सम दे रखा है कितना, three x plus six Y is equal to three nine double zero. ये इक्वेशन नंबर 1 आ गई। बहुत ही बढ़िया, अवनी ने भेज दिया है कि भैया ये पहली इक्वेशन बनेगी। एक अपने पास आ गई linear equation in two variables, दो variable x and Y, and ये अपने पास एक इक्वेशन आ गई। दूसरा देखें क्या बोल रहा है, later he buys another bat and 3 more balls of the same king. चलो मान लेते हैं फॉर आर एस 1300। क्या दे रखा है, दोबारा से वो क्या करता है कि भैया कितनी बॉल, एक तो बैट खरीदता है, एक बैट का प्राइस कितना एक्स, एंड कितनी बॉल खरीदता है 3 मोर बॉल्स 3 वाई, ये अपने पास कितना है 1300। ये इक्वेशन नंबर 2 आ गई।
ठीक है, ये है अपने पास। अब क्या बोल रहा है हमसे, हाँ, three more balls of the same king for R S thirteen hundred, represent this situation algebraically and geometrically. तो ये तो भैया एल्जेब्रिकली तो हो गया, एल्जेब्रिकली इसको ऐसे ही रिप्रेजेंट करेंगे, ये एल्जेब्रिकली है। ग्राफिकली कैसे रिप्रेजेंट करेंगे उसको देख लेते हैं। पहले वाले में क्या है, ऐसा हो जाएगा कि x प्लस थ्री कॉमन ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा अपने पास थ्री नाइन जीरो जीरो। यार अगर तुम लोग सामने होते तो डांटता भी, अब कैसे डांटू। सही कह रहा भाई, रॉकी ने सही बोला है और वेसु ने भी सही बोला है भैया, देखो शांति बनाए रखो। हाँ तो ये अपने पास कितना हो जाएगा, नहीं तो इसको ऐसा ही रहने देते, छोड़ो इसको ऐसा ही रहने देते, three x plus six y equal to three nine double zero. हाँ अब इन दोनों का सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करते हैं। एक्स इक्वल टू ऐसा ले लेंगे, एक्स इक्वल टू अपन ले लेते हैं हंड्रेड, एक्स इक्वल टू हंड्रेड ले लेंगे तो क्या आ जाएगा, three into hundred plus six y is equal to three nine double zero. तो क्या हो जाएगा ये three hundred plus six y is equal to three nine double zero. तो सिक्स वाई क्या आ जाएगा, three nine double zero minus three hundred, क्या हो जाएगा y equal to three six zero zero upon six, कितना हो जाएगा बेटा ये सिक्स हंड्रेड। तो एक पॉइंट तो आ गया hundred comma six hundred, hundred comma six hundred. X equal to two hundred और ले लेंगे, एक्स इक्वल टू टू हंड्रेड लेंगे तो एक्स इक्वल टू टू हंड्रेड लेंगे तो क्या हो जाएगा three into two hundred plus six y is equal to three nine zero zero. ये हो जाएगा six hundred plus six y is equal to three nine zero zero. तो सिक्स वाई कितना हो जाएगा three nine zero zero minus six hundred. तो वाई इक्वल टू कितना आ जाएगा बेटा three three zero zero upon six, कितना आ जाएगा छः पंजे तीस, छः पंजे तीस, पाँच सौ पचास, ये फाइव फिफ्टी आ जाएगा। ठीक है, पहले वाला आ गया। दूसरे वाले का क्या करें, दूसरे वाले में भी यहाँ टेबल बना लेते हैं, एक्स एंड वाई।
x equal to hundred रखेंगे तो y इक्वल टू क्या आ जाएगा बेटा, y इक्वल टू आ जाएगा हंड्रेड, ये उधर जाके माइनस हो जाएगा, फोर हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। X इक्वल टू टू हंड्रेड रखेंगे तो, अच्छा टू हंड्रेड नहीं, कुछ ऐसा रखते हैं, फोर हंड्रेड रख ले क्या, फोर हंड्रेड रखेंगे तो ये कितना आ जाएगा थ्री हंड्रेड, ये पॉइंट आ गया, ठीक है। अब एक ग्राफ बना लेते हैं, दोनों का ग्राफ बना लेते हैं, ये ग्राफ बना लेते हैं। पहले क्या स्केल लिखना पड़ेगा अपने को, स्केल लिखने की कहीं जगह है, यहाँ लिख लेते हैं स्केल, स्केल लिख लेते हैं। On X axis one centimetre equal to hundred R S, on Y axis one centimetre equal to hundred R S, ठीक है। ये हो जाएगा अपने पास one two three four five, one two three, इसको थोड़ा आगे बढ़ा देते हैं, four five six, minus one minus two minus three minus four minus five, minus one minus two minus three minus four minus five. पहले वाले का ग्राफ बनाएंगे तो कहाँ कहाँ आएगा देखें। पहले वाले का क्या पॉइंट है, पहला वन कॉमा सिक्स, भाई एक सेंटीमीटर चलने पे हंड्रेड मान रहे हैं हम, तो एक्स एक्सिस पे चलना है एक सेंटीमीटर और वाई एक्सिस पे कितना चलना है सिक्स, एक तो ये आ गया, एक पॉइंट तो ये आ गया। दूसरा पॉइंट क्या है, एक्स पे चलना टू हंड्रेड और वाई एक्सिस पे कितना चलना फाइव फिफ्टी, मतलब यहाँ इसके कहीं बीच में ये दो पॉइंट आ गए, इन दोनों को ज्वाइन कर दिया, एक लाइन तो अपने पास कुछ ऐसी बन गई। ये अपने पास क्या है, three x plus six y is equal to three nine zero zero. ये तो इक्वेशन नंबर एक हो गई। दूसरा देखें, दूसरा क्या बोल रहा है, दूसरी ये वाली है क्या, एक्स हंड्रेड है तो ये कितना है फोर हंड्रेड, तो एक पॉइंट तो ये आ गया। अच्छा दूसरा पेन ले लेते हैं, पेन का कलर कर लेते हैं change. X equal to hundred तो y इक्वल टू फोर हंड्रेड, एक पॉइंट तो ये आ गया। दूसरा पॉइंट क्या है बेटा, x equal to four hundred, four hundred x तो y इक्वल टू थ्री हंड्रेड, ये यहाँ पे इन दोनों पॉइंट्स को मिला देंगे तो ये अपने पास दूसरी लाइन बन जाएगी। सही बनाई है कि कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दी? हाँ थोड़ा, हाँ मतलब एग्जैक्ट ग्राफ नहीं बन पाएगा, एग्जैक्ट ग्राफ दूसरे पेज पे दिखाते हैं, मैंने ले लिया है ग्राफ, ठीक है। इस तरह से दोनों का ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होगा, ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन यहाँ भी है, ये है three x plus two y is equal to thirty three nine, और ये अपने पास थोड़ा सा मैंने उल्टा बना दिया ग्राफ। अच्छा ये वाली वाई इसको थोड़ा सा मिटा के बना देते हैं, क्या है, हाँ इन दोनों पॉइंट्स को मिला लेते हैं फिर से, इन दोनों पॉइंट्स को इस तरह की। ये वाली लाइन कौन सी है, x plus three y equal to thirteen hundred. दोनों का ग्राफ आ गया समझ, क्लियर है? रिफ्रेश करना कमेंट। हाँ ये अपने पास दोनों का, ये इसको भी थोड़ा आगे बढ़ा लेना इधर, और ये रहा ग्राफ दिया हुआ है, आपको दिख रहा होगा, ये वाला ग्राफ आ जाएगा इसका। तो ये अपने पास स्केल उसने भी वही लिया, अच्छा इसने टू हंड्रेड लिया है, कम दिख रहा है या सही दिख रहा है? ठीक है, ले लो इसका स्क्रीनशॉट, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लो फटाक से। अगला ये ये आ गया ये, ठीक है, थोड़ा ऊपर लेना, क्या बोल रहा हम्म, ले लिया स्क्रीनशॉट दोनों का। अगला सवाल देखते हैं, ये एक सवाल और है, क्या बोल रहा है आपने से? स्मृति ने बोला रिपीट कर देंगे। हाँ बेटा रिपीट कर देते हैं। देखो ये था सवाल, था क्या कि भाई तीन बैट और छह बॉल वो कितने के, थर्टी नाइन हंड्रेड के, थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड के लेके आता है। तो मैंने बॉल का प्राइस मान लिया एक्स और बैट का बैट का मान लिया वाई एक्स और बॉल का मान लिया कितना वाई। तो थ्री एक्स प्लस वाई कितना हो जाएगा बेटा, थ्री नाइन डबल जीरो। फिर अपन ने क्या किया, उसने फिर बोला कि एक बैट और तीन बॉल वापस से खरीद के लगाता है कितने का, थर्टीन हंड्रेड का। तो मतलब x plus three y equal to thirteen hundred. उसके बाद यहाँ से दोनों के लिए टेबल बना, इसके लिए ये टेबल है और दूसरी वाली जो लाइन थी इसके लिए ये वाली टेबल है। दोनों के लिए टेबल बना ली, दोनों के लिए लाइन बना ली। ये तो एल्जेब्रिकली रिप्रेजेंटेशन हो गया और ये ग्राफिकली हो गया। बस इतना सा काम करना है, ठीक है। सर जब लाइन इंटरसेक्ट ईच अदर तो उसे क्या बोलते हैं, इसको पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बोलते हैं, ये वाला पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। इसके बारे में बातें करेंगे हम आने वाली क्लासेज में, थोड़ा सा सब्र रखें आप लोग। पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, ये इसका ग्राफ, रियल ग्राफ इस तरह का बनेगा। यहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे दोनों, ऊपर वाली three x plus six y equal to three nine double zero, नीचे वाली x plus three y equal to thirteen hundred, ठीक है।
हाँ ये एक और सवाल है, सभी लोग देखें जल्दी से। हाँ, Ramila went to stationery stall and purchase two pencils and three erasers. तो let price of a pencil x rupees, ठीक है, price of an eraser is y rupees, ठीक है। जो दो चीजें दे रखी होती है उनको एक्स और वाई मान ले, ठीक है। अब क्या हो जाएगा अपने पास two pencil and three erasers, इसका अपने पास two x plus three y किसके इक्वल है, नाइन के। दो पेंसिल और तीन इरेजर्स का टोटल अपने पास प्राइस कितना है, नाइन के इक्वल है, ठीक है। बेटा क्या डाउट आपका, पलक पूछो क्या है। Her friend Sonali saw the new variety of pencils and erasers with Romila and she also bought four pencils plus six erasers of the same kind for eighteen rupees. ये अपने पास दूसरी इक्वेशन होगी। Represent this situation algebraically and graphically. ये तो अपने पास एल्जेब्रिकली हो गया। ग्राफिकली के लिए पहले टेबल बना ले, two x plus three y equal to nine, ठीक है। X इक्वल टू क्या ले ले, x इक्वल टू जीरो ले लेते हैं एक बार। X इक्वल टू जीरो लेंगे तो y इक्वल टू थ्री हो जाएगा। X इक्वल टू अगर अपन थ्री ले लेते हैं, x इक्वल टू थ्री लेंगे तो y इक्वल टू कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स, उधर जाकर माइनस होगा y इक्वल टू वन। तो दो पॉइंट आएगा zero comma three and three comma one, ये दो पॉइंट आ गए इसमें। तो दूसरे वाली लाइन क्या है, four x plus six y is equal to eighteen. फिर से x इक्वल टू जीरो लेंगे तो y इक्वल टू थ्री आ जाएगा क्या, ये zero six y equal to eighteen तो y equal to three. X equal to three लेंगे तो बेटा ये हो जाएगा ट्वेल्व, उधर जाएगा माइनस होगा eighteen minus twelve six, six y equal to six, तो y इक्वल टू वन आ जाएगा। तो यहाँ पे भी दो पॉइंट आएगा zero three and three comma one. इन दोनों को ग्राफ से कैसे रिप्रेजेंट करना है, एक्स एक्सिस पे one two three four, minus one minus two minus three, one two three, minus one minus two minus three. पहले वाले कौन कौन से पॉइंट है, zero comma three and three comma one. Zero comma three तो कहाँ पे आ जाएगा, ये वाला x zero y three, and three comma one कहाँ पे आ जाएगा बेटा, थ्री कॉमा वन, ये थ्री और ये वन। तो ये वाली तो कुछ इस तरह से लाइन बन गई, कौन सी, two x plus three y equal to nine. दूसरे वाली देखे क्या है, इंक का कलर चेंज कर लेते हैं। हाँ दूसरे वाले में भी जीरो कॉमा थ्री ये वाला पॉइंट है, और दूसरा क्या है थ्री कॉमा वन ये वाला पॉइंट, सेम ही पॉइंट है दोनों, ये दोनों भी, ये भी इसके ऊपर से ही पास हो जाएगी। ये इसका अपने पास कौन सा रिप्रेजेंटेशन होता है, ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, दोनों तरह के रिप्रेजेंटेशन हो गए, ठीक है। तो ये इसका ग्राफ ये रहा, देखो दोनों एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो रही है, दोनों लाइन, दोनों लाइन एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो रही है, इस तरह से पास हो रही है, ठीक है। इस तरह का ग्राफ बन जाएगा इसका, ठीक है। Two x plus three y equal to nine भी और four x plus six y equal to eighteen भी, ये हो गया। ये अपने पास एक सवाल है, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लें, होमवर्क में दे देते हैं इसको। इस तरह का ग्राफ बनेगा, ग्राफ भी देख लो, इस तरह की दो लाइंस बनेगी, ठीक है। ये अपने पास एक क्विज है, क्विज आ गया, एक क्विज करवा दो भाई साहब जल्दी से, क्विज के लिए सभी लोग हो जाए रेडी। Question number two.
क्वेश्चन नंबर थ्री, हाँ पहला सवाल देखते हैं, कर लिए सारे सवाल? हाँ, a pair of linear equations which has unique solution x equal to 2 and y equal to minus 3। तो ऐसी अपने पास इनमें से इक्वेशंस देख रही है जिनका x equal to 2 and y equal to minus 3 क्या हो, सॉल्यूशन हो। तो बेटा क्या करना पड़ेगा, एक एक करके चेक करना पड़ेगा हमें। पहले वाले में देखें 2 माइनस 3 माइनस वन होता है और इधर दे रखा है 1, तो पहला नहीं होगा। दूसरे वाले में देखें x इक्वल टू 2, तो 2 इंटू 2 प्लस 5 इंटू माइनस का 3, कितना हो गया ये 4 माइनस 15 माइनस का 11, ये तो सेटिस्फाई कर रही है। दूसरे वाला भी देख लेते हैं, 4 into 2 plus 10 into minus 3, ये कितना हो जाएगा 8 माइनस 30 माइनस 22, ये भी सेटिस्फाई, बी आंसर आ जाएगा। पहले का बी आ रहा है क्या? पहले का सभी का बी आ रहा है क्या? भाई साहब रिजल्ट दिखाना क्विज का, क्या क्या किया इन्होंने।
पहला 47.92% लोगों का सही है और जिनका सही नहीं है वो देख लें। पहला तो बेटा कैसे भी नहीं हो सकता, twenty point, twenty nine point one seven percent लोग हैं जिन्होंने पहला के भाई यही सेटिस्फाई नहीं कर रहा, x equal to two and y equal to minus three को, टू माइनस थ्री तो माइनस वन होगा और ये दे रखा है इक्वल टू वन, तो पहला तो हो ही नहीं सकता। 18.75% लोगों ने क्या है सी, ये भी देख लेते हैं भाई क्या हो जाएगा, two into two minus minus का थ्री, फोर प्लस थ्री, ये तो बेटा सेवन आएगा, ये कैसे कर दिया आप लोगों ने, ये भी नहीं होगा। एंड 4.17% लोगों ने डी भी किया है, तो डी का मतलब पहला वाला देखें x इक्वल टू टू, तो two minus three into minus three minus fourteen, तो हो जाएगा टू, अच्छा four into two plus twelve minus fourteen, ये तो जीरो आ रहा है, पहले, पहली तो सेटिस्फाई कर रहा है, दूसरी वाली देखें five into two ten minus minus three minus thirteen, ये कितना हो जाएगा टेन प्लस, ये कितना हो जाएगा टेन प्लस, ऐसा कुछ हो जाएगा क्या, ten plus three minus thirteen, ये हो जाएगा thirteen minus thirteen is equal to zero, ये भी सेटिस्फाई कर रहा है। अब बता दो बी और डी में से कौन सा आंसर सही है। जो बी वाले हैं काफी लोग हैं जिन्होंने, अ, 47.92% लोगों ने किया है ये। यार ये इक्वेशन को अगर मैं 2 से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या हो जाएगा बेटा, two into two x plus five y two minus eleven, तो क्या हो जाएगा four x plus ten y is equal to minus twenty two, यही आ जाएगी क्या? ये दोनों तो सेम इक्वेशन ओवरलैप कर जाएगी, जब इनका ग्राफ बनाएंगे तो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर जाएगी। जैसे ये वाली थी देखो, जैसे ये वाली थी ओवरलैप कर रही है, दोनों का, दोनों का कर्व एक ही पॉइंट से पास हो रहा है। क्यों? क्योंकि अगर मैं इस वाली इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो क्या हो जाएगा ये four x plus six y equal to eighteen, तो मतलब इसका आंसर आएगा डी, क्योंकि इसने बोला क्या यूनिक सॉल्यूशन, डी आंसर आएगा इसका। सारे लोग गलत है, सिर्फ कितने परसेंट लोग सही है दिखाना भाई साहब, सिर्फ 4.17% लोग सही है, मतलब लगभग दो लोगों ने सही आंसर दिया है, बाकी सबने गलती करी है। दूसरा देखें, x equal to and y equal to be the solution of this, x minus y equal to 2 and x plus y equal to 4, then the value of a and b are respectively. तो देख लेते हैं कौन सा सेटिस्फाई कर रहा था, 3 और 5 कर रहा है क्या, 3 माइनस 5 माइनस 2 होता है तो पहली वाली को नहीं कर रहा, ये तो गया। 5 and 3, 5 minus 3 equal to 2, पहले वाले को कर रहा है, and 5 plus 3 equal to 8, दूसरी वाली को नहीं कर रहा, तो ये भी नहीं होगा। ऑप्शन सी Three comma one, three minus one equal to two, सही है, पहले वाले को कर रहा है, and three plus one equal to four, ठीक है, सी आ जाएगा। ये 57.54% लोगों ने सही किया है, 57.445% लोगों ने, तो मतलब बाकी लोग सारे गलत हैं। जो भी ऑप्शन ए क्या है 10.64, बेटा इसमें पहला थ्री माइनस फाइव पहली इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा, कैसे कर रहे हो तुम लोग। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड ये है, Aruna has only one R S and two R S coin with her, तो let one R S coins are X, two R S coins Y. तो भाई टोटल क्या बोल रहा है, if the total number of coins that she has is 50, मतलब x प्लस वाई कितना है 50। फिर क्या बोल रहे हैं, and the amount of money with her is R S 75, मतलब x प्लस जो टू वाई है वो कितना है 75। एक इक्वेशन ये है, एक इक्वेशन ये है, ठीक है, आर रेस्पेक्टिवली। तो अब बताना है कि भाई उसके पास आर एस एक और दो के कितने कितने सिक्के हैं, सारे सेटिस्फाई करा के देख लेते हैं। भाई सबका सम 50 तो आ ही रहा है, इसका 50 नहीं आ रहा, इन दोनों का तो सम ही 50 नहीं है, तो ये तो नहीं होगा। दूसरे वाली इक्वेशन में देखते हैं, ये हो जाएगा 35 प्लस टू इंटू फिफ्टीन, ये 65 हो गया क्या, होना 75 चाहिए, पहला नहीं होगा। ये देखें, ये हो जाएगा 15 प्लस टू इंटू थर्टी फाइव, ये हो जाएगा 15 प्लस सेवेंटी, एट्टी फाइव हो जाएगा, 75 होना चाहिए, ये भी नहीं होगा। 25 ये सेटिस्फाई करेगा, 25 प्लस टू इंटू ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा 25 plus fifty is equal to 75।